कहाई कबीर चुम्बग विना क्यों जीते संग्राम करनी करहे सो पूत हमारा कथनी करहे सो नाती रहनी रहे सो गुरू हमारा हम रहनी के साथ ही इसलिए उनके विचारों को अपने जीवन में उतारने की आवश्चता है जब हम उनके जीवन के रहनी को अपने जीवन में उतारेंगे तब ही हम अध्यात्मिक में सफल ताकि और जा सकते हैं तो एक भजन है उसी भजन के बाद मैं अपनी बारी को भी रांदूगा जेष्ट की पूणी माको सद गुरु कबीर आये ब्रह्मु पाखंड सब दूर हटाकर सत पत दर्स आये लहर तराक धीग कमल फूल पर पाए है नीरु नीमा जुलाह गरीब घर फिर भी ऐसा चमगय जैसे रब उगयाए भ्रहमु पाखंड सब दूर हटाकर सत पत दर्स आये जेष्ट की पूणी माको सद गुरु कबीर आये ब्रहमु पाखंड सब दूर हटाकर सत पत दर्स आये चाओ दास पाच पन में जनम हुआ था जैसा जिये वैसा कोई ना जिया था उन्ही कजीना सफल हुआ जो फिर जगना आये ब्रहमु पाखंड सब दूर हटाकर सत पत दर्स आये जेश्ट की पूणी माको सद गुर कबीर आये ब्रहमु पाखंड सब दूर हटाकर सत पत दर्स आये पंद्रासो पचात्तर में कासी को छोडे खर का भ्रहम मागा हर जातोडे आयसा निर्भय पुरुष्ण देखा जो करके दिखलाए भ्रहम पाखंड सब दूर हटाकर सत पत दर्स आये जेश्ट की पूरी माको सद गुरु कबीर आये भ्रहम पाखंड सब दूर हटाकर सत पत दर्स आये उनका विचार था अगनी का गोला जो सब काली मल जली भय जोला सुधार हुआ जीवन उनका जो पारक पद पाए भ्रहम पाखंड सब दूर हटाकर सत पत दर्स आये जेश्ट की पूरी माको सद गुरु कबीर आये भ्रहम पाखंड सब दूर हटाकर सत पत दर्स आये इनी सब्दों के साथ मैं अपने बाणी को गिराम देता हूँ बोलिए सद्गुर्देव की जाये